अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care.
आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Blatta Orientalis के बारे में। अब इस Blatta Orientalis Mother Tincture Q, इसके फ़ायदे, इसके साइड इफ़ेक्ट, इसको कैसे लेना है, क्या प्राइस है, सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए ये मेरे पास sbl की है, तो आप किसी भी कंपनी की ले सकते हो। और इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो डेढ़ सौ रुपये में ये तीस एम एल आती है। तो प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है। तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। अब इसको लेना कहाँ से है, तो देखिए ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है, तो इसको कोई भी आप होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से ले सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन गूगल पर भी सर्च कर सकते हो, मतलब ऑनलाइन भी घर बैठे बैठे मंगा सकते हो। बहुत सारी वेबसाइट इसको सेल करती हैं। अब कंपोजिशन या इसके इंग्रेडिएंट के बारे में बात करें तो इसमें cockroach है और उससे जो है ये मेडिसिन जो है तैयार करी जाती है। अब फ़ायदे के बारे में बात करें तो ये जो है स्पेशली बनाई गई है सांस लेने में अगर आपको दिक्कत होती है, asthma है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, इसके अलावा आपको खांसी चलती है, cough वाली खांसी चलती है, अंदर सीने से लंग से आपको घर घर की आवाज़ आती है, तो उसमें ये जो है Blatta Orientalis आप लेकर देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छा खासा फ़ायदा मिलेगा। अब देखिए आपको जैसे खांसी चल रही है, ब्रोंकाइटिस है, लंग्स इन्फेक्शन है, उसमें भी फ़ायदा करती है। अब tb है तो tb में भी इसको ले सकते हैं, या फिर अगर आपको पहले कभी tb हुई थी तो देखिए अगर पहले आपको कभी tb हो जाए या कभी हुई थी तो देखा होगा आपने आपके लंग्स में काफ़ी प्रॉब्लम रहती है, आपको हमेशा खांसी चलती रहती है, घर घर की आवाज़ आती रहती है, ख़ास तौर से सुबह ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इसके अलावा जो है अगर आपको एलर्जी है, धूल मिट्टी से एलर्जी है, तो उसमें भी फ़ायदा करती है। अब देखिए ये जो खांसी जो चलती है या फिर सांस लेने में जो तकलीफ़ होती है ना, ख़ास तौर से सर्दियों के दिनों में ज़्यादा होती है। जो सर्दियों के दिन होते हैं, ठंडी के दिन जो होते हैं, उसमें ज़्यादा आपने देखा होगा इस टाइप से प्रॉब्लम होती है। तो उसमें ये अगर आप मेडिसिन लोगे Blatta Orientalis तो आपको अच्छा खासा फ़ायदा मिलेगा। अब ये करते क्या है कि जो आपकी श्वास की नली है उनको वाइड भी कर देती है, चौड़ा कर देती है, जिससे कि आप अच्छी तरीके से सांस ले पाएँ। तो इस प्रकार से इसके फ़ायदे हैं। खांसी हो, सांस लेने में तकलीफ़ हो, asthma हो, tb हो, तो आगे एक बार तो आप एक बार ज़रूर इसको लेकर देख सकते हैं। अब डोज़ के बारे में बात करें तो देखिए इसका डोज़ कुछ फिक्स नहीं है, ये डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर, आपको कितनी समस्या है। तो उसके लिए जो है आप जो डॉक्टर होते हैं उनसे कंसल्ट करें तो बेहतर रहेगा, जो होम्योपैथिक डॉक्टर होते हैं। या फिर देखिए इसके एक जनरल डोज हैं कि आपको पाँच ड्रॉप जो है एक दिन में एक से दो बार आप ले सकते हो, प्रॉब्लम के अनुसार होता है। और आधे का भी आधे कप पानी में लेना है, और अगर हल्का गुनगुना पानी होगा तो और अच्छा रहेगा। तो इस प्रकार से डोज रहते हैं, लेकिन ये डिपेंड करेंगे आपको कितनी प्रॉब्लम है।
अब इसको देखिए मेल फीमेल कोई भी ले सकते हैं, लेकिन जो है बच्चों को देना है तो डॉक्टर की सलाह से, और प्रेगनेंसी में भी लेना है तो डॉक्टर की सलाह से, अपनी मर्ज़ी से नहीं लेना है। अब इसको कब तक लेना होता है तो देखिए ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो एक से तीन महीने तक आप इसको लेकर देख सकते हो बेस्ट रिजल्ट के लिए। अब इसके अलावा साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए साइड इफेक्ट आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, कोई इधर दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, लेकिन ओवरडोज में अगर आप ले लेते हो तो हो सकता है कुछ साइड इफेक्ट हो, लेकिन इसके साइड इफेक्ट ना के बराबर हैं। अब इधर जो है कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है तो उसके साथ ले सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो। वो मेडिसिन भले आपकी होम्योपैथिक हो, एलोपैथिक हो, आयुर्वेदिक हो, कोई भी मेडिसिन आपको बंद करने की ज़रूरत नहीं है, उनके साथ आप इसको ले सकते हो। अब इधर जो है इसके रिज़ल्ट के बारे में बात करें, कब तक फ़ायदा देखने को मिलेगा अगर आप ये Blatta Orientalis लेना चालू करते हो तो। तो देखिए ये भी डिपेंड करेगा जो है आपको कितनी समस्या है, लेकिन आप जो है इसको एक महीना ज़रूर लेकर देखें, एक महीने या पंद्रह दिन में ही आपको इसका फ़ायदा जो है मिलने लगेगा। लेकिन इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा अगर आप ये लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल, स्मोकिंग, गुटखा, पान मसाला, तम्बाकू, ये सब बंद करना है। इसके अलावा junk food, fast food, oily खाना, मीठा खाना, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करना पड़ेगा, नहीं तो आपको अच्छा फ़ायदा नहीं मिलेगा। आप हमेशा एक हेल्दी लाइफ, एक हेल्दी डाइट रखें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें। और इसके अलावा जो है आप जो है फ्रूट्स ले सकते हैं, फ्रूट्स का जूस ले सकते हैं। थोड़ा सा जो है आपको आपकी डाइट का भी जो है ख्याल रखना पड़ेगा और थोड़ा सा पानी ज़्यादा पीजिए। तो देखिए दोस्तों इधर जो इसके फ़ायदे थे और नुकसान थे सबके बारे में मैंने आपको बता दिया है। तो इधर मेरा वीडियो ख़त्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.